Sachin Ramesh Tendulkar and Virat Kohli, ये दो बड़े नाम हैं और इस मोमेंट पर इन दो नाम पर सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है। और रीजन क्या है? विराट की सेंचुरी के नंबर्स को धीरे धीरे ऊपर जाना, 48 49 बहुत क्लोज आ चुका है। अब इस पूरे 48 49 सेंचुरी में जो विराट के फैंस हैं, जो इंडियन क्रिकेट के फैंस हैं, या मैं यूं कहूं, मतलब मेरा ये कहना गलत नहीं होगा कि जो क्रिकेट के फैंस हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ कंट्रीज, कहाँ के हैं वो क्या, सब इंतजार इस बात का कर रहे हैं कि कब एक ऐसा रिकॉर्ड जो Sachin Tendulkar ने बनाया था, पहले बराबरी की बात, और वो इसलिए क्योंकि सिर्फ एक शतक पीछे हैं। अब ये बात तो आप सबको पता है, लेकिन बात यहां पर यह है कि इस बारे में आपको Sachin Tendulkar की क्या राय है, क्योंकि जिसका रिकॉर्ड टूट रहा है, और एक ऐसा रिकॉर्ड जो हर दिन नहीं टूटता है, एक ऐसा रिकॉर्ड जो हर दिन नहीं बनता, एक ऐसा रिकॉर्ड जो हर खिलाड़ी नहीं बनाकर जाता, एक ऐसा रिकॉर्ड जो दुनिया में शायद ही एक खिलाड़ी आया था जिसने बनाया था, और अब उसके पीछे एक खिलाड़ी है जो कहीं ना कहीं उसको बराबरी करने के लिए सिर्फ एक और सेंचुरी चाहिए। सचिन ने कहा कि पहली बात, ये मेरा रिकॉर्ड नहीं है, ये रिकॉर्ड हिंदुस्तान का है, और दूसरी बात, जब तक ये रिकॉर्ड हिंदुस्तान में रहेगा मैं खुश हूं। इसका मतलब कि Virat Kohli भी इंडिया के हैं ऑब्वियसली, तो जब तक ये रिकॉर्ड विराट के या किसी अदर इंडियन प्लेयर्स के नाम पर रहेगा तब तक उनको बड़ी संतुष्टि है, बहुत सेटिस्फैक्शन है, क्योंकि आफ्टर ऑल नाम इंडिया का हो रहा है। सचिन का नाम हमेशा रहेगा जिस पॉइंट पर वो रहे हैं, जैसे क्रिकेट उन्होंने खेली है, गॉड ऑफ क्रिकेट कहते हैं उनको, और दूसरी तरफ किंग ऑफ क्रिकेट हैं, तो वो गॉड को कहीं ना कहीं जो है वो मात देने के लिए ऑलमोस्ट एक सेंचुरी पीछे हैं। अब देखना यह है क्योंकि इस World Cup में तीन बार ऐसा हुआ है जब Virat Kohli ने अपनी सेंचुरी, मतलब तीन बार मिस कर चुके हैं अपनी सेंचुरी, अब चौथी बार फिर एक बार क्या मौका बनेगा और बनेगा तो क्या बराबरी हो पाएगी, क्योंकि साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलेंगे, और क्या वो 49 सेंचुरी वाला जो एक आंकड़ा है क्या वो टच कर पाएंगे? अगर वो टच कर पाएंगे तो सचिन रमेश तेंदुलकर की बराबरी कर लेंगे, और अगर वो सेंचुरी उसके बाद एक और आ जाती है, जिसकी बात खैर बाद में करेंगे, लेकिन बात अभी यही थी कि Sachin Tendulkar भी काफी एक्साइटेड हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि जब तक यह रिकॉर्ड इंडिया में है तब तक वो संतुष्ट हैं, वो सेटिस्फाइड हैं, वो खुश हैं। अगर ये रिकॉर्ड कल को इंडिया से बाहर जाता है, जिसकी अभी आशंका नहीं है क्योंकि दूसरा प्लेयर जो है वो बहुत पीछे है, तो उसके बारे में बात करना भी सही नहीं होगा, लेकिन विराट की सेंचुरी का इंतजार सब कोई कर रहा है, सिर्फ विराट के फैंस नहीं, सिर्फ इंडियन फैंस नहीं, all over the world cricket fans wait कर रहे हैं कि कब वो मोमेंट आएगा जब विराट 49 Century हिट करेंगे और उस बोर्ड पर Virat Kohli की Sachin Tendulkar के बिल्कुल बराबर में फोटो आएगी। तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा क्या साउथ अफ्रीका के मैच के खिलाफ ये एक सेंचुरी आती है, या अगर साउथ अफ्रीका के खिलाफ ये सेंचुरी नहीं आती है तो क्या इस World Cup में एक सेंचुरी आएगी और इक्वल होगा, या फिर एक से ज्यादा आएगी और सचिन का वो रिकॉर्ड टूटेगा या नहीं। आपकी क्या राय है इस पर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और जाते जाते इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।